राजस्थान उदयपुर के बाद अमरावती में जो nupursharma ये विषय के ऊपर जो एक हत्या करने हुई, उसी तरीके की एक घटना महाराष्ट्र में करजत में अहमदनगर जिले में 4 अगस्त को प्रतीक पवार नाम का जो एक युवक है, हिंदू युवक है, उसको 10 से 15 मुसलमान युवकों ने उसके ऊपर तलवार और अलग-अलग शस्त्र के साथ उसके ऊपर हमला किया। उसको यह भी कहा कि तू बड़ा हिंदू हिंदू करता है, सबको डीपी रखने को बोलता है, इसका सर कटवा दो, ऐसा बोल के उसके ऊपर वो 10 से 15 युवकों ने हमला किया और नीचे गिरने के बाद उसके ऊपर थूका भी। और उसके बाद ये सब घटना मालूम होने के बाद वहां के जो पवार के जो मित्र है उसको लेके अस्पताल में लेके गए, उसको वहां एडमिट किया और आज वो सीरियस है। वो अपने जान के साथ जान बचाने की उसकी डॉक्टर कोशिश कर रहे हैं। मेरा मुद्दा इतना ही है कि nupursharma ये जो विषय है ये देश आज खत्म कर चुका है, तो कितने साल और कितने हि-, हिंदुओं को अपनी जान इस विषय के लिए देनी पड़ेगी, ये सवाल मुझे इस वक्त उनको पूछना है। हमारा देश बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान पे चलता है, शरिया कायदा पे चलता नहीं है। और जिसको हमारा संविधान पसंद को मानना नहीं है और हमारे राज्य में शरिया कायदा के हिसाब से चलना है, तो उनको इतना ही कहना चाहता हूं कि आप अगर हम हमारे हिंदुओं को टारगेट करना, मारना, उनकी जान लेना अगर बंद करेंगे नहीं तो हिंदुओं को भी अपनी तीसरी आंख खोलनी पड़ेगी। ये संदेश ये पत्रकार परिषद के माध्यम से मैं देना चाहता हूं। गीता का एक सार है, शस्त्र ने रक्षते राष्ट्रम, शास्त्र चिंता प्रवृत्तते। इसका अर्थ यही है कि राष्ट्र को, राष्ट्र के रक्षण करने के लिए शस्त्र उठाना पड़ा तो गलत नहीं है, और धर्म के रक्षण के लिए शास्त्र का आधार ले, ऐसा हमारे गीता में लिखा है। हम किसी को भी बार बार हमारे हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया जाता है, अलग अलग सोशल मीडिया पे उनके बारे में पोस्ट लिखी जाती है, मगर उसके खिलाफ कोई किसी की जान लेता नहीं है, कोई किसी के ऊपर हमला करते हुए हमने देखा नहीं है। अगर हिंदू समाज बन के अगर हम इस तरीके की भूमिका रखते हैं तो मुझे ऐसा लगता है अगर सामने से अगर हमें कोई हमला करता हो तो शास्त्र के साथ शस्त्र उठाना ये भी हमारे धर्म में लिखा है। धर्म के रक्षण के लिए, राष्ट्र के रक्षण के लिए हमको अगर ऐसी भूमिका लेनी पड़ी तो वो भूमिका लेने के लिए हम तैयार हैं। प्रतीक पवार के साथ हम सभी के सभी खड़े हैं। उनको जल्दी ही हमारे मेरे सहकारी आमदार गोपीचंद पडलकर जी भी जाके मिलेंगे, मैं खुद भी जाके मिलूंगा। हमारे राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी ने इस पूरी घटना में जो जो कड़क कार्रवाई करनी पड़ी, उन्होंने आईजी से बात की, उन्होंने वहां के एसपी को आदेश दिया। और एक स्ट्रांग कड़क एफआईआर उन्होंने यहां लिया है। उसके हिसाब से कार्रवाई अभी पुलिस कर रही है। हमला करने वाले लोगों को कहूंगा कि अभी महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी की सरकार रही नहीं। नवाब मलिक, असलम शेख, ये लोग सब अभी मंत्रिमंडल में नहीं है। अभी क्या Raza academy, popular front of India, इनको खुलेआम काम करने को नहीं मिलेगा। सही वक्त पे अगर ये सब चीज रुकी नहीं तो सरकार के माध्यम से तो जवाब मिलेगा ही, उसके साथ जो हिंदू संगठनाएं हैं और हिंदुओं की रक्षा करने के लिए फिर हमें भी उसी तरीके का जवाब देने की हमारी भी तैयारी है। इस तरीके का मैसेज, संदेश ये पत्रकार परिषद के माध्यम से मुझे देना है।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1Indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।